जो दुनिया के महापुरुस हैं, वो कैसे पढ़ते हैं। डॉक्टर अम्बेट करने कैसे बताया कि कैसे पढ़ना है। दरसल आप डॉक्टर अम्बेट करके पढ़ने का तरीका अगर समझ सकते हैं तो समझने की कोशिश कीजिए। क्योंकि ये एक imagination power है, अगर इसको आप डबलब कर लेंगे, एक कालपनिक सकती है, एक वचारिक सकती है, अगर इसको आप विक्सित कर लेंगे, तो आप सीख जाएंगे कि पढ़ना कैसे होता है। तरसल दो तरह की पढ़ाई होती है, एक तो होता है कि एक किताब से अक्षर को अक्षर पढ़ा, आपने बोला और काम खतम हो गया, जो आपके न मन में आया, ना आपकी जानकारी माया, बस बात खतम होगी, जैसे अकवार को पढ़ा, हमने जानकारी कुछ नहीं ली। और एक पढ़ना होता है कि ये जो हम पढ़ रहे हैं ये बेसिकरी आया कहां से जैसे बुद्ध सब्ध है या बुद्ध सब्ध कहा है पाली में सब्ध बोलते हैं तो बुद्ध सब्ध बना कैसे तरसल ये जो बुद्ध सब्ध है इसके माइने क्या है इसकी डियाफिनिस्म क् इसका वितास कब हुआ, इसके बाद में जो बौध सब्द है, वो कब आया, उसका उद्गम कब हुआ, कैसे हुआ, जो चीवर सब्द है, उसका उद्गम कैसे हुआ, वो कब बना, और चमार सब्द है, चीवर से चमार बन गया, तो यह अचानक कैसे बना, कहां पहला वाला ची इनी सब्दों के वारे में नहीं क्योंकि भगवान बुद्ध जितनी भी चीजे बताते थे जड़ से बताते थे और बावा साब ने कहा है कि सब चीज का ध्यन करना है सबका ध्यन करना है मतलब अपने welfare में अपनी merit में अपनी योकता में अपने काम में अपने لाभ के लिए अपने कल्यान के लिए अपने मंगन के लिए जो सब्ड़ पढ़ रहे हैं वो और जो अपने विनास में जो अपने को ख़राब करने के लिए जो अपने को नुकसान करने की लिए जो अपने को हानी करने की लिए जो अपने को लॉस करने की लिए जो सद्ध इस्तमल के जा रहे हैं उनको भी पढ़ना है क्योंकि आपने बाड का पानी दोनों तरफ से लोकना है घर से निकालना भी है और बाहर बाद भी बनाना है आप खाली घर से निकालते रहे तो पानी आता रहेगा तो उसमें मश्कुल हो जाएंगे और आपने खाली बाद अगर बना लिया और घर से नहीं निकाला तो घर का पानी रहेगा तो दोनों काम आपने करने हैं अपने सद्दों के वारे में पता करना है और जो सद्ध हानी पहुँचा रहे हैं उनके बारे में भी तो किसी सद्ध की, किसी शद्ध की, किसी वड़की सही जानकारी के लिए सबसे पहले उसके विकास को डूंडिए पहली बार ये सद्ध आया कब जैसे भारत सद्ध है भारत का मतलब है भारत यानि आभा में रत रहने वाला तो भारत सद्ध कब से बना है और महा भारत का मतलब क्या है बड़ा भारत यानि बड़ा जिसमें आभा है और जो आभा में रत रहता है जो आभा में रत साई लोग रहते हैं तो समराट असोक के बाद खाली भारत रहा गया और अभी तक चल रहा है तो छोटे-छोटे सब्द आपको पूरी जानकारी दे देते हैं जिस सब्द की जानकारी नहों वो बेकार है तो आपने कैसे पढ़ना है जब आप किताब पढ़ें या रीडिंग करें तो आप उसमें एंटर कर जाएए जैसे कि आप जैसे मान लोग समझ रही है कि डॉक्टर अमबेटकर के समय की कोई वॉल्यूम पढ़ रहे हैं तो आप खुदी उसमें डॉक्टर अमबेटकर बन जाएए और डॉक्टर अमबेटकर कैसे पढ़ रहे हैं कैसे लिख रहे हैं फिर उसको रीडि कीजिए फिर उसको धन क अब सवहा के अंदर डॉक्टर मेंट करी बोलने हैं तो ऐसे मैं ही बोल रहा हूं और इन सब्ड का मतलब उस संधर में रहा है है अगर कभी दो जानकारी आ जाएं तो उन जानकारी मों ये देखो कि पहले कौन से जानकारी दी थी और बाद में कौन सी है तो पहली वाली जानकारी को छोड़ दो और बाद वाली जानकारी को एड़ॉट कर लो और फिर आगे उसमें खोज में लग जाओ सब्द कैसे कब कहां क्यूं किसने बनाया यानि किसने बनाया तब बनाया कैसे बनाया किस के लिए बनाया ये इंपोर्टेंट है किस से मिलके बना किस भासा में बना कैसे बोला गया कैसे इस्तमाल गया उसे इंपोर्टेंट है जो बाहर से लोग आए उनके लिए क्या मने रखता है, जो यहां के लोग थे उनके लिए क्या मने रखता है, important है सब्द की यात्रा कैशी रही, सब्द अपनी हिस्ट्री खुद बताता है, पहले क्या था, अब क्या था, अब क्या था, अब क्या है जैसे सुज़ती सब्द है सुज़ती जो सब्द है आपने सुज़बूज वाला सुना होगा बड़े सुज़बूज से ये काम करता है सुज़ती और बुज़ती ये दो सब्द हैं पाली के मगर सुज़ती सब्द लगबग गायव हो चुका है मगर सूजबू चलता है, इसका मतलब सूजबू से सुज़ती सत्थ की मायने आते हैं कई पाली की जो मूल भासा है उनमें भरवान बुद के दुवारा उनमें आया हुआ है सुज़ती का मतलब क्या है? सुज्जती का मतलब है कि इसको सुज्ज करता है सुज्जी करता है सुज्जी बना हुआ है यानि सुज्जती करता है सुज्ज करता है सुज्ज से बाद में बना सुद्द करता है सुद्द से बना सुद्द करता है फिर इसको सुद्द किया और सुद्र से शुद्र किया यानि सूज वाला जो व्यक्ति है यानि कि जो प्योरिफाई करता है प्योरिफाई व्यक्ति से करते करते सुद्र बना तो सब्द बताता है कि जो प्योर लोग होते हैं वो शुद्र हैं आज के शुद्र, सुद्ध, सुज्ज, सुज्जी, सुज्जती, सुज्जती तो ऐसे बनता है और बुज्जती क्या बनता है बुज्जती का मतलब है जानकारी देता है जानकारी से समस्य करता है तो बुज्जती है तो बूज बनाए कहते हैं पहली बूजो यानि पहली की जानकारी बताओ बूजना इससे बूजना तो समझ बूजना सब्द बना हुआ है तो यात्रा बताता है सब्द की अब सुजती और सुजतु गायब है और थोड़ा बहुत रह दे गया है तो सुद्धी रह गया है और सुद्धी का भी शुद्धी बना दिया है और सुद्धी का शुद्ध बना दिया है तो कैसे यात्रा करोगे तो समझना पड़ेगा कि कैसे आया और कैसे चला गया जैसे अचुत सब्द है अचुत का मैंने बताया था कि अचुत से बना हुआ है यानि कि जो गिरा हुआ नहीं है अचुत यानि कि जो नीचे नहीं गिरा हुआ है उपर उठा हुआ है तो निपान पूरा पाली की डिक्शनरी है बावा सावंबेटकर जो दूसे नंबर के विद्वान है भगवान बुद्ध के बाद के पाली का अगर वो स्वल्वी वोलिम में आपको देखे जा रहे हैं तो उसका कोई मतलब कोई मिनिंग है कोई विद्वान आदमी कोई किताब लिखता है तो कोई मतलब होता है उसका उसमें सब एक एक सब्द एक सब्द है और दुनिया में पाली बहुत पड़े जा रहे है तो आप इस यात्रा को पूरा देखिए आपको पता चलेगा कि कौन सा लुप्ध है कौन सा लुप्ध है कौन सा सब्द जुड़ गया कौन सा घट गया कब तोड़ा कब मरोड़ा कब उसको एक्षेंट बदला कब उसका बोलना बदला कब उसकी भासा बदली कब लिखना बदला कब उसकी मात्राएं बदली कब उसका एक सब्द हट गया कब उसमें शे जोड दिया, कब उसमें अड़े हटा दिया, कब उसमें निगेत जो टंग वाला है वो हट गया, क्या-क्या उसमें लगा, क्या-क्या नहीं लगा, याक्राएं होती हैं इसकी, ज्यादा मुस्किल काम नहीं है, ये खाली भासा विदोगा काम नहीं है, ये हर वि अगर आप कम्पूटर पढ़ रहे हैं तो कम्पूटर बन जाएं अगर आप पारी पढ़ रहे हैं तो सब्द बन जाएं तो फिर वो भासा तुरंट आपके गले में उतरती चली जाएगी धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सक सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैट्रियल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका पिरेट फिरी रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर या वैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहँचाएं। यही धमकी प्राकर्तिक नियम है। धन्यवाद। संगं सरणंगछ्वाद। दूतियं पी बुधम सरणंगछ्वाद। दूतियं पी धम्मंग सर्नंग च्छामी दूतियं पी धम्मंग सर्नंग च्छामी दोगियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी तरतियं पी गुद्धम सर्णं कच्छामी दोगियं पी गुद्धम सर्णं कच्छामी तरतियं पी धम्मम सर्णं कच्छामी